Hello friends, welcome to our YouTube channel teaching exam overload में। दोस्तों, जैसा कि आपका पेपर जो Ctet का है वो बहुत नज़दीक आ गया है। आपके Ctet की डेट है 20 अगस्त को, तो अब बहुत कम ही दिन बचे हैं। तो इसके अंतर्गत आज हम आपको क्या पढ़ाएंगे, हावर्ड गार्डनर का बहुबुद्धि सिद्धांत। इसको मैं पढ़ा इसलिए रहा हूँ कि जो बुद्धि के सिद्धांत है जो दो तीन, उसमें से सिर्फ पिछले तीन चार सालों में देखा गया है कि हावर्ड गार्डनर से ही प्रश्न बनता है। इससे दो से तीन प्रश्न बनेगा फर्स्ट पेपर में और दो प्रश्न लगभग दो से तीन ही सेकंड पेपर में बनेंगे, तो आपके लगभग छः प्रश्न बन जाएंगे अगर फर्स्ट सेकंड पेपर दोनों आपको देना है। बाकी बहुबुद्धि सिद्धांत जितने मतलब बाकी भी सिद्धांत है बुद्धि के, जैसे कि स्पीयरमैन, उससे प्रश्न पिछले तीन चार साल में एक भी नहीं बना है, तो उसको आपको पढ़ने की उतनी ज़रूरत नहीं है, आप एक रफली देख लीजिएगा। तो चूँकि ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है इसलिए मैं आज आपको इसको पढ़ा रहा हूँ। तो इस सेशन को शुरू करने से पहले हमारी रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें तथा ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। साथ ही एक और इंपॉर्टेंट बात है कि अब जैसे कि Ctet के अंतिम दिन आ चुके हैं, तो आपको ये समस्या होगी कि आप Ctet की तैयारी अंतिम दिनों में कैसे करें। तो इसकी वीडियो जो है, इसकी वीडियो हमारे चैनल पे एक घंटे में अपलोड कर दी जाएगी, जिससे आपको रफली आइडिया हो जाएगा कि Ctet की तैयारी मतलब अभी लास्ट डेट जो चल रहे हैं, आपको स्ट्रेटजीज़ कैसी बनानी है अपनी, आपको क्या करना है, आपकी अपनी वीकनेस के आधार पर अपने, आपके अपने टाइम टेबल और प्लानिंग करनी होगी। तो चलिए फिर सेशन को शुरू करते हैं। पहला पॉइंट है कि हावर्ड गार्डनर ने अपनी पुस्तक frames of mind the theory of multiple intelligence के अंतर्गत कहा था कि बुद्धि का स्वरूप एकांकी न होकर बहुकारकी होता है। तो इन्होंने पहले ही बताया था कि बुद्धि का स्वरूप जो है वह एकांकी न होकर बहुकारकी होता है। इससे पहले भी दो तीन जो आए थे सिद्धांत देने वाले बहुबुद्धि का, लेकिन तीन या चार बताए थे, लेकिन इन्होंने क्या बताया था कि बुद्धि का स्वरूप एका एकांकी ना होकर ना ही बहुकारकी होता है, मतलब बहुत से कारक प्रभावित करते हैं बुद्धि को। चलिए फिर आगे देखते हैं इन्होंने क्या कहा था। तो इन्होंने शुरुआत में पहले सात प्रकार दिए थे बुद्धि के, उसके बाद आठ हुए, फिर नौ हुए हैं। टोटल बुद्धि प्रकार इस समय कितने हैं, नौ हैं। तो आपको ये संख्या नहीं पूछेगी, लेकिन अगर संख्या पूछेगी तो आठ आठ पे ज़्यादा माना जाता है, लेकिन नौवां भी एक पढ़ाया जाता है जिससे प्रश्न बहुत कम बनते हैं लेकिन पढ़ाया जाता है। लेकिन अगर पूछेगा बुद्धि प्रकार कितने हैं तो उसमें आपको फर्स्ट आंसर फर्स्ट प्रायोरिटी आठ को देनी है। आठ अगर नहीं होगा तो आपको प्रायोरिटी किसकी देनी है, सेकंड प्रायोरिटी आपको नौ को देनी है। तो मैं आपको बता दिया कि इन्होंने आठ प्रकार के बुद्धि के सिद्धांत बताए हैं मुख्यतः, तथा नौवां एक गौण है थोड़ा सा। तो इसमें पहला था कि भाषा पर अच्छी पकड़, प्रभावशाली भाषा वाली बुद्धि। मतलब इसमें क्या होता था कि इसमें भाषाई आधार पर कौशल ज़्यादा अधिक होता था व्यक्तियों में, भाषाई आधार पर व्यक्तियों में कौशल, जैसे जैसे कि मैंने चित्र में दिखाया है कुमार विश्वास को, तो इनकी भाषाई कौशल बहुत अधिक थी। तो इसमें क्या होता है इस प्रकार की बुद्धि में कि भाषाई कौशल बहुत अधिक होता है। ऐसे लोग क्या होते हैं, कवि होते हैं, वकील होते हैं, लेखक होते हैं, पत्रकार होते हैं तथा गीतकार। आप देखेंगे इन सभी उदाहरणों में भाषा की बहुत अधिक आवश्यकता होती है, मतलब भाषा की कुशलता बहुत अच्छी चाहिए। तो ये पहली बुद्धि का है प्रकार। सेकंड देखते हैं, सेकंड है तार्किक गणितीय बुद्धि, लॉजिकल मैथमेटिकल बुद्धि, तो इसमें तर्क करने की क्षमता, गणितीय समस्याओं का समाधान करने की क्षमता का विकास होता है। इसमें क्या होता है कि तर्क करने का कौशल ज़्यादा अधिक विकास होता है। क्या होता है तार्किक गणितीय बुद्धि में? तर्क करने का कौशल अधिक विकसित होता है। इसके लोग कैसे होते हैं? तार्किक गणितीय बुद्धि जिसमें पाई जाती है वे होते हैं वैज्ञानिक होते हैं या गणितज्ञ होते हैं। तो ये दूसरा प्रकार था। चलिए अब देखते हैं तीसरा प्रकार। तीसरा प्रकार क्या है? स्थानिक बुद्धि या स्पेशियल इंटेलिजेंस। स्थानिक बुद्धि या स्पेशियल इंटेलिजेंस, चलिए देखते हैं कि किसी भी स्थान के चित्र को कल्पना को दिमाग से निकाल कर हूबहू प्रस्तुत करने की क्षमता होती है। मतलब अगर आप किसी भी चित्र को देखते हैं, आप रफली उसको देखेंगे तो आप उसकी हूबहू नकल करने की क्षमता आपके अंदर होती है। और ऐसे लोग क्या होते हैं? ऐसे लोग होते हैं इंजीनियर, मूर्तिकार होते हैं, चित्रकार होते हैं, सर्वेक्षण अधिकारी होते हैं। तो इसमें क्या होता है स्थानिक बुद्धि में कि आप किसी भी चित्र को देख लेंगे तो कल्पना से आप उसकी हूबहू नकल बुक पे या किसी कॉपी पे या किसी चित्र के रूप में आप उसको दर्शा सकते हैं। ऐसे लोग इंजीनियर होते हैं, मूर्तिकार होते हैं, चित्रकार होते हैं, सर्वेक्षण अधिकारी होते हैं। अगला अगले जो प्रकार है शारीरिक गतिक बुद्धि। जैसे कि शब्द में ही आ रहा है शारीरिक गति, शरीर और गति आ रही है। इसमें क्या होता है कि आपकी जो गतिक कौशल होता है वह अधिक विकसित होता है। काइनेस्थेटिक इंटेलिजेंस में क्या होता है कि आपका गतिक कौशल अधिक विकसित होता है। जैसे कि आपको अपने शरीर पे कंट्रोल होता है पूरा, अपने शरीर पे क्या होता है, कंट्रोल होता है, आपके बॉडी मूवमेंट पे आपका पूरा कंट्रोल होता है। ऐसे लोग क्या करते हैं, डांसर बनते हैं, बॉक्सर बनते हैं, सर्जन बनते हैं, पायलट बनते हैं और तैराक बनते हैं। इस सभी उदाहरणों में देखेंगे कि गतिक कौशल का बहुत अधिक क्षमता चाहिए। तो ऐसे लोग क्या बनते हैं, डांसर बनेंगे, बॉक्सर बनेंगे या फिर प्लेयर बनेंगे, किसी भी स्पोर्ट्स प्लेयर बनेंगे, सर्जन बनेंगे, पायलट बनेंगे या फिर तैराक बनेंगे। अगला उदाहरण देखते हैं, संगीतात्मक बुद्धि, म्यूजिकल थिंकिंग क्या होती है, संगीतात्मक बुद्धि क्या थी? लय सुर व लय का सही ज्ञान होता है। ऐसे लोगों को क्या होता है, लय सुर व लय का सही ज्ञान होता है। ऐसे लोग क्या बनते हैं, संगीतकार बनते हैं, गीतकार बनते हैं या वाद्य यंत्रों को जानने वाले। तो ये सब आपको पता ही चल जाएगा। अगला प्रकार है कि अंतर्वैयक्तिक बुद्धि क्या है, इंटरपर्सनल इंटेलिजेंस। अंतर्वैयक्तिक क्या होती है, दूसरों के मन के भावों को जानना, समझना व महसूस करना। इसमें क्या होता है कि आप दूसरों के मन के भावों को उसके बिना कहे ही आप समझ लेते हैं। ऐसे लोग कैसे होते हैं, राजनेता होते हैं। राजनेता देख लीजिए, आपको क्या कहना है उसको पहले से ही पता होता है। दुकानदार होते हैं, डॉक्टर होते हैं। जैसे कि आप किसी भी मॉल में जाएंगे तो आप, आपको वो, आप कुछ कहेंगे नहीं, वह आपकी ज़रूरत को बिना कहे ही समझ लेगा, आपको उसी अनुसार आपको बहलाएगा, फुसलाएगा और लास्ट में आप क्या करेंगे, आप उस चीज़ को या उस थिंग को लेके आ ही जाएंगे। तो ये दुकानदार में क्या होता है, इंटरपर्सनल इंटेलिजेंस होती है, मतलब वो दूसरे के मन के भाव को जान लेता है, समझ लेता है और महसूस कर लेता है, उसी के आधार पर अपनी अंतःक्रिया करता है। इसी में एक और प्रकार होता है अंतःवैयक्तिक। अंतःवैयक्तिक क्या होता है, इंट्रापर्सनल। अंतः शब्द से आप समझ लेंगे अंदर, अंतर शब्द से मतलब क्या होता है, अपना स्वयं। तो जो स्वयं के बारे में जान लेता है वो कौन होता है, अंतःवैयक्तिक बुद्धि उसके अंदर होती है, मतलब जो स्वयं के बारे में या स्वयं से बातें करता है। तो ऐसे लोग कौन से होते हैं, लेखक होते हैं, दार्शनिक होते हैं। तो अंतर्वैयक्तिक में कौन आएंगे, लेखक, दार्शनिक आदि, जो स्वयं से स्वयं के बारे में समझते हैं, स्वयं के अंदर झांकते हैं।
अगला प्रकार देखते हैं। अगला प्रकार है प्रकृतिवादी। प्रकृतिवादी देखते हैं बुद्धि में, यह उन्नीस सौ अट्ठानवे में जोड़ा गया। इसमें क्या होता है, नेचर में जो पैटर्न या सममिति होती है उसे पहचानना, जैसे कि किसान, बायोलॉजिस्ट या बोटनिस्ट। इसमें क्या होता है, नेचर में, नेचर से संबंधित ये बुद्धि होती है, नेचर में जो पैटर्न या सममिति होती है उसे पहचाना जाता है। इसमें किसान आते हैं, बायोलॉजिस्ट आते हैं और बोटनिस्ट आते हैं। अगला सिद्धांत जो लास्ट है, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है लेकिन इससे कभी-कभी प्रश्न बन ही जाता है। इसको 2000 में जोड़ा गया। इसमें क्या होता है, संसार के रहस्य, मौत व जीवन के बारे में प्रश्न पूछना जाता है। और मतलब उसमें क्या होता है, जैसे मैंने इंटरपर्सनल बताया था, इंट्रा सॉरी इंट्रापर्सनल जो बताया था, अंतःव्यक्तित्व, उसका एक विकसित रूप होता है, मतलब उसका वन लेवल अप होता है। इसमें क्या होता है कि संसार के सभी रहस्य को, मौत को, जीवन के बारे में स्वयं वह प्रश्न पूछता है, स्वयं प्रश्न पूछता है, दूसरों से भी मतलब दूसरों को ज्ञान देता है। तो ऐसे लोग क्या होते हैं, दार्शनिक होते हैं, चित्रक, थिंकर आदि होते हैं। चलिए फिर यही इस सिद्धांत का यही समाप्ति होती है। इसमें मतलब मैंने आपको बताया कि आठ प्रकार के वैसे ऑप्शन में आएगा तो आठ मानना है, लेकिन वैसे होते हैं नौवां। नौवां ये वाला जो बहुत कम पूछा जाता है। पूछा कौन सा जाता है, पूछा जाएगा, मैं आपको बताता हूँ। इंटरपर्सनल पूछा जाएगा, इंट्रापर्सनल पूछा जाता है और स्पेशियल थिंकिंग पूछा जाता है। और एक पूछेगा तो शारीरिक गति कौशल, काइनेस्थेटिक पूछ लेगा। अगर पूछेगा काइनेस्थेटिक पूछेगा। तो इंटरपर्सनल में क्या होता है कि वह दूसरों के हाव भाव को, दूसरों की आवश्यकताओं को समझ लेता है, जैसे कि दुकानदार आदि होते हैं। इंट्रापर्सनल में क्या होता है, स्वयं से बातें समझ लेना, स्वयं के अंदर झांकना, जैसे कि दार्शनिक होते हैं, लेखक होते हैं। स्पेशियल में क्या होता है, किसी भी स्थान आदि का चित्र को हूबहू अपने दिमाग में बैठा लेना, फिर उसकी नकल किसी कॉपी आदि में उतार देना, जैसे कि जो मैप बनाते हैं, ठीक है, चित्रकार आदि वे होते हैं। और काइनेस्थेटिक कौन होते हैं, जो बॉडी काइनेस्थेटिक, जिनका मतलब गति अपने शारीरिक गति पर पूरा कंट्रोल पा जाते हैं, जो बॉडी मूवमेंट, बॉडी मूवमेंट पे अपना कंट्रोल पा जाते हैं, जैसे कि डांसर आदि, डांसर, स्पोर्ट्स प्लेयर आदि। चलिए फिर ये इंपॉर्टेंट समराइज मैंने आपको कर लिया है। फिर हम आज के सेशन को समाप्त करते हैं। साथ ही और एक इंपॉर्टेंट बात है कि अगर आ, आप अगर इस क्लासेस की Pdf आप प्राप्त करना चाहते हैं तो हमारे Telegram चैनल का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है, आप उसको ज्वाइन कर लीजिए ताकि सारी क्लासेस की Pdf आपको दी जा सके। चलिए फिर सेशन को हम यही समाप्त करते हैं। धन्यवाद।